खबर उत्य प्रदेश के जनपन अलिगड़ से अलिगड़ में श्कूल प्रशासन और स्वास्त विभाग की ओर से एक बड़ी हिला परवाही का मामला सामने आया है सरकारी श्कूल में पढ़ने वाले करीब 150 बच्चों को जबरन वैक्सीन की डोज लगा दी गए जिसके बाद करीब 50 बच्चों की तबियत खराब होने की जानकारी सामने आ रही है इस दौरान बच्चों को फॉरन सीच्ची में इलाज के लिए ले जाया गया वहीं परिजणोंने आरूप लगाते हुए कहा है कि बिना अनुमद्धी के बच्चों को वैक्सीन की लगा आगया गया वहीं बिमार बच्चों ने जानकारी देते हैं बताए कि स्कूल का गेट बंदकर वैक्सीन की डोज लगाई गया इसका विरोध करने पर उनके साथ मारपीट भी की गई मामला अलिगर के थाना दादो इलाके के नाई का नगला प्रात्मिक विद्याले का है वैक्सीन लगने के बाद बच्चों को उल्टी और दस आने लगे जिसके बाद उनके परिजनों ने उन्हें आनन फानन में अस्पताल में पहुचाया जहां बताया जा रहा है कि स्कूल प्रशासन और डॉक्टरों ने बच्चों के अविभावकों को डोज लगाने की जानकारी नहीं दी थी वहीं प्रगती सील समाज़ादी पार्टी के जिला अध्यक्षिर राम आवतार यादो ने बताया कि अध्यक्षिर नगला के शरकारी प्रात्मिक विस्कूल का गेट बंद कर बच्चों को वैक्सिनेशन किया गया है राम आवतार यादो ने कहा कि है स्वास्त विभाग और उश्कूल प्रिशासन के ओर से बड़ी लापरवाही की गई है अधिकारियों को इस मामले में संग्यान लेकर ऐसा कारी करने वालों के खिलाफ कारिवाही करनी चाहिए स्वास्त केंद के चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर अवनेंद रियादो ने बताया कि बूस्टर अभियान चलाया जा रहा है जिसके तहत टीडी और डीपीडी के टीके लगाया जा रहे हैं